हुआ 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 है अमित्रों नमस्कार चंद्रा इंस्टिट्यूट के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूँ सीपी मिस्रा आज हम सुरुवात करने जा रहे हैं Lower PCS 2019 के योगर्फी को और आज का चैप्टर होगा हमारा डेशांतर ठीक पिछली वीडियो में आपको दिखाये थे हम अक्षांस रिखाओं के बारे में समझाये थे अक्षांस रिखाओं से जो कोश्चन बन रहे थे उनको बताये थे और करण के लिए जिसमें हमने बताया था जैज है में क्वेन चैणे की किन तेशों से भिजर्टी हैं शबुथ श rifkin करना था अंडेकर पिल करना है कि इसी तरीके से मतल रिखाओं के बारे में इस बताया था तो चलिए आज चुछ में कौन कौशक्षे नहा से बन सकते हैं या sias में कौन कौशन नहा पूछे जा सकते हैं इसकी चर्चा हम करेंगे तो सबसे पहले आपको बता दें देसांतर रेखाओं की गढ़ना की गई है समय को समझने क्या ठेकли जैसे अक्षांस रेखाओं को खीचा गया था, उसी तरीके से देशांतर रेखाओं को खीचा गया है मसर के थोड़ा अंतर है, देशांतर रेखाओं उत्तर से दक्षन को खीची गई है और अक्षांस रिखाएं आपने पड़ा होगा, ये पूरब से पस्चिम के उर्फीची गई है, तो सबसे पहले आईए देखते हैं कि देशांतर रिखाओं की परिभासा क्या है, क्या होती है देशांतर रिखाओं, इनकी डिफिनिशन हम देख लेते हैं, तब हम इसको अलग इसको समझने के लिए दो चीजों की आउसकता होती है, या तो गलोब की या मानचित्र की, तो हम आपको गलोब पर पहले समझाएंगे, फिर इसको मानचित्र पर भी कोसिस करेंगे समझाने की, तो देखेगा एक आउट्लाइन हमने मैब बना दिया है, ये प्रिद्विक आ नार्थ पूल हो गया आपका, ये हो गया साउध पूल, इस नार्थ पूल और साउध पूल को एक रेखा के द्वारा हमने मिला दिया, अब आप देखेगा इस रेखा के द्वारा ये गोलब दो पार्ट में फिर डिवाईद हो गया, दो भागों में विभाजित हो गया, ए रेखा के पूरब में हो गया और एक रेखा के पस्चिम में हो गया जो भाग रेखा के पूरब में है यह पूरब में है यहां से लेकर यहां तक यानि यह पूरब चलिएगा यहां तक यह पूरब यह पूरवी गुलार्द कहा जाता है और इस रेखा के यानि कि 0 degree देसांतर रेखा के पस्चिम वाला जो भाग है ये पूरा ये हो गया हमारा पस्चिमी गुलार्थ हो गया ठिक तो पुर्वी गुलार्द और पस्वी गुलार्द और ये हमने बताया था ये घुमत रेखा है इसके उत्तर में उत्तरी गुलार्द और इसके दक्षिन में दक्षिनी गुलार्द तो चारो गुलार्द आज समझ चुके होंगे आप कि किसे उत्तरी गुलार्द कहा जाता है अक्षांस रिखाओं को हमने पताया था उद्धरी गोलार्थ जक्षिन गोलार्थ के बारे में पताया था देशांतर रिखाओं के दोरा हम आपको पूरवी गोलार्थ और पूरवी गोलार्थ है और जीरो डिग्री देशांतर रिखा के पूरवाला भाग पूरवी यह जब आपको देशांतर या अक्षांस में confusion होता होगा, तो यदि East लिखा हुआ है तो, या West लिखा हुआ है, तो ये देशांतर रिखाएं होती है और North South लिखा होता है, डिगरी के आगे North South लिखा होगा, तो वो आक्षांस रिखाएं होती है। इसे अंतरास्त्री समय रेखा भी कहते हैं, इसे बहुँ प्रचलित नाम इसका या सबसे ज्यादा प्रचलित नाम है GMT है, इसका GMT का फुल फाम है Greenwich Mean Time, दरसल Greenwich लंदल के पास एक छोटा सा सहर है, वहां से ए रेखा गुजरती है, लंदल के पास में ही छोटा सा सहर है Greenwich, वहां से ए रेखा गुजरती है, जिसके कारण ही से Greenwich Mean Time कहा जाता है, या इसे प्रधान याम्योत्तर रेखा भी कहा जाता है, अब आपको समझ में होका आया होगा एक नई सब्दावनी याम्योत्तर, यानि याम्योत्तर रेखाओं को वही देशांतर रेखा कहा जाता है, या इसे हम Greenwich Mean Time कहते हैं, अब इस रेखा के 180 रेखाएं इधर और 180 रेखाएं इधर हैं, ठीक, टोटल 360 देशांतर रेखाएं हैं, ठीक, अब हम आगे आपको इस मैप के द्वारा, इस आउटलाइन मैप के द्वारा थोड़ा और डिफाइन करने की कोशिस करेंगे देशा हो गया, जैसा कि आप देख रहे होंगे, 0 डिग्री, 10 डिग्री, 20 डिग्री, 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री, 60 डिग्री, 80 डिग्री, इस रेखाएं इधर की ओर हैं, और इधर 180 डिग्री तक रेखाएं हैं, यानि 180 रेखाएं इधर हैं, इसी तरीके से 0 से जब हम इधर आएंगे 180 रेखाएं इधर की योड़ हैं, यानि 180 रेखाएं पुरुवी गुलार्ज में और 180 रेखाएं पस्मी गुलार्ज में हैं, तो 180 और 180 यही दोनों मिला करके 180 देशांतर रेखा पुरुवी गुलार्ज में, 180 देशांतर रेखा पस्मी गुलार्ज में हैं, और पुल मिला दें तो ये हो गई 360, यानि प्रिथभी पर फुल 360 देशांतर रेखाएं, पीछी गई हैं, आप से question पुछा जा सकता है, कि प्रिथभी पर कुल कितनी देशांतर रेखाएं हैं, तो सीधा सुतर होगा आपका, ये 360 देशांतर रेखा हैं, ठीक, अब इसी देशांत अब मुख्ष जो इसकी समस्या है, या मुख्ष जो इसका कारणा है, हैस जानने का, वो क्या है, इसको देखेगा, हमने बताया था कि देशांतर रेखाओं को समय को ग्याद करने के लिए, समय कैसे ग्याद करते हैं, और दूसरा दो अस्थानों के समय के अंतर को समझने के लिए, ये दोनों कीज़ेगा, और फिर हम यहां से देखेंगे कि कौन कौन से question पूछे गए हैं, समझेगा, हमारी प्रसभी गोलाकार है जैसा कि आप गलोब में देख रहे होंगे, इधर गलोब देखेगा आप, गलोब को देखे, प्रसभी गोलाकार है और प्रसभी हमारी पस्तिम से पूरु की और खुम रही है, यानि माल लिजे सूरी यहां है है, हमने सूर्य बना दिया, सूर्य इधर है और प्रसभी हमारी इधर, आप देखेगा इधर इस देशानतर रेखाए हैं, यानि पूर्वी गोलार्द की देशानतर रेखाए हैं और इधर पस्तिमी गोलार्द की देशानतर रेखाए हैं, हमारी जो प्रसभी है वो पस्तिम कि हमेशा सूर्य का किधर उगता है पूरब दिशा में ही उगते हुए दिखाई देता है क्यों कि पूरवी भाग में सूर्य पहले दिखाई देता है पस्टिम से पूर भूमने के कारण ठीक तो जो भाग इस्ट में होगा, वहाँ सो योदाय पहले होगा जो भाग वेस्ट में होगा, वहाँ सो योदाय बाद में होगा तो जो इस्ट में होगा, वहाँ समय पहले होगा और जो वेस्ट में होगा, वहाँ समय बाद में होगा तो अब इसके द्वारा हम कैसे समय ग्याद करते हैं इन देशांतर रेखाओं के द्वारा हम समय कैसे ग्याद करते हैं इसको फ़ड़ा देखेगा क्योंकि हमारी प्रथभी में कुल 360 देशांतर रेखाएं होती है यह हमने बता दिया और दूसरी चीज आप जानते हैं कि प्रथभी 24 घंटे में एक चत्तर अपना पूरा कर लेती है तो कहने का मतलब यह हुआ कि 360 देशांतर रेखाएं 24 घंटे में सूरी के सामने से गुजर जाती है ठीक तो 360 देशांतर रेखाएं जब सूरी के सामने से होकर गुजरती है तो कैसे हम इसके द्वारा समय जात करेंगे इसको देखिएगा हम यहां आपको दिखा रहे हैं कि 360 देशांतर रेखाओं को पार करने में कुल 24 घंटे का समय लगा ठीक तो एक घंटे में कुल कितने देशांतर रेखा है घंटे में कुल कितने देशांतर रेखा है गुजरेंगी तिसको देखिएगा एक घंटे में कुल 360 बटा 24 कर दीजेगा उत्तरा जाएगा ता 15 यानि एक घंटे में 15 देशांतर रेखा है सूरी के सामने से यहां से यहां से गुजर रहे हैं एक गंटे में 15 दे सांतर रेखाएं गुजर रही हैं यहां इसे यूं कह सकते हैं कि 15 दे सांतर रेखाओं को पार करने में फुल 60 मिनिट का समय लग रहा है फिक तो एक आप यहाँ देख सकते हैं कि एक देशांतर को पार करने में कितना लगेगा समय तो आप 60 में 15 का भाग देख सकते हैं तो 15 चुका कितना हो जाएगा साथ यानि एक देशांतर को पार करने में स्टूरी के सामने से बुजरने में चार मिनट का समय लगता है यही चार मिनट आपको ध्यान में रखना है यही चार मिनट आपको ध्यान में रखना है कि कैसे एक देशांतर को पार करने में चार मिनिट का समय लगा, क्योंकि 24 गंटे में 360 देशांतर पार होता है यानि कि एक गंटे में 300, कितने देशांतर रिखाएं पार हो रही है सुरी के सामने से, 15 देशांतर यानि 60 मिनिट में 15 देशांतर रिखाएं पार हो रही है, तो वही उसी से हम दो अस्थानों के समय के अंतर को समझते हैं तो चलिए आई ये देखते हैं कि कैसे हम एक अस्थान से दूसरे अस्थान के समय को ग्याद करते हैं आई ये देखते हैं कि हम देशांतर रेखाओं के दोरा कैसे समय को ग्याद करते हैं आपने देखा कि चार-चार मिनट के अंतराल पर एक देसांतर सुर के सामने से होकर बुजरता है, आपको सिर्फ यही याद रखना है कि चार मिनट के अंतराल पर एक देसांतर सुर के सामने से बुजरता है, यानि एक देसांतर से दूसरे देसांतर के बीज की दूरी खुल कि पर है और भारत का समय जो है है वह 250 अगरी-इस अब ह्ति का मानक सबसे पहले हम देखेंगे कि दोनों देशांतरों के बीच में कितनी दिशांतर का अंतर है तो यह तो जीरो डिग्री है आप जानते हैं यहां से भारत पूरब में है कितना पूरब में है साढ़े बैयासी दिशांतर पूरब में है हमने बताया था कि जो भाग पूरब में होगा क्योंकि सुर्योदय पूरब में पहले होता है वहां सुर्य पहले निकलेगा तो वहां समय पहले होगा तो जीरो डिग्री पर माल लिजे अभी भारत में 12 बजे है दो पहर के 12 बजे है ठीक और आपको लंदन का समय ग्याद करना है वैसे तो आप 5.5 घंटा माइनस कर देंगे तो पता चल जाएगा लेकिन ये 5.5 घंटा कैसे माइनस करेंगे कैसे 5.5 घंटे एक्ष्यूवल कैसे आएगा उसको हम दिखाते हैं चुकि हमको दोनों देसांतरों के बीच में जो अंतर है कितने डिग्री का ये सबसे पहले ग्याद करना है तो आपको पता है कि 0 से 85.82 में अंतर जो आएगा वो 85.82 डिग्री का ही आएगा तो इसी 85.82 डिग तो आजाएगा 4.82, 328 मिनिट यानि 82 डिग्री को पार करने में कुल कितना समय लगाता है? 328 मिनिट का एक डिग्री को पार करने में 4 मिनिट का समय लगता है तो आधा डिग्री को पार करने में कितना समय लगेगा? 2 मिनिट का तो कुल कितने मिनिट हो गया? 330 मिनिट हो गया यानि यहीं लंदन के समय में और अपने भारत की मालक समय में कुल कितने मिनिट का अंतर है मिनिट में आप चेंज करेंगे तो 330 मिनिट का इसी 330 मिनिट को आप घंटा मिनिट में परिवर्टिक कर गीजे इसमें भाग देजिए 60 का 60 पंचे 300 बचा 30 यानि 5 घंटा अब तरह आप चूकि साड़े पांग घंटा हम इस्ट में हमारे शुरियोदह उंके जिक्थी सुरियोदह होता है ना-इसे 5 घंटा ही हम् पहले समय होता है और उनके हाँ 5-5 गंटा पीछे समय होता है, तो अभी भारत में जी 12 बजे हैं, तो इसी 12 बजे में 5-5 गंटा निकाल देजे, तो ये एक्ट्वल समय पता हो जाएगा, जैसे 12 बजे में 7-5 गंटा निकाल देगी, तो कितना बजेगा, 7 बजेगा, सुबह के, early morning वाला जो 7 ब एम, यानि सुबह के 36 बजे रहे हैं, जब हमारे यहाँ दो पहर के 12 बजे रहे होंगे, तो लंदन में 6 बजे कर, सुबह के 6 बजे कर 30 मिनट होगा, हमें यह अनुमान हो चुका है, कि आपको इस सारी चीज़ें पता हो चुकी हैं, एक सवाल मैं देता हूँ आपको हल करने क और जैसा फिट वैब होगा, वैसा बताईएगा, और हम उस सवाल को पुन हल करने की भी पोसिस करेंगे, कि कैसे आप तो समझ में आया की नहीं, जैसे, मालीजे हम एक समय देते हैं, कि यदि चालिस डिगरी इस्ट पर सुबह के नौ वजे हैं, तो चालिस डिगरी वेस्ट पर क्या समय होगा, एक कोस्चन मालीजे हम आप से पूँच लेते हैं, तो आप इस समय को कैसे, हम इसको समझा भी देते हैं, इसको कैसे आपको ग्यांद करना होगा, अब हम इसको सक्से सरल तरीके से मानचित्र से आप समझ सकते हैं, तो आप मानचित्र के दोरा हम इसको और सरल तरीके से समझाने की खोशिस करेंगे, अब मानचित्र पर देखे के 9 बजे हैं 40 बिज्ट करिए सुबह के 9 बज़े यानि यह 40 डिग्री यह है इस रेखा पर सुबह के 9 बज़े है और 40 डी वेस्ट का यह समय है से इन दोनों के बीज का जो अंतर है उसी का अंतर हम निप पुशा क्या है समय मगत तो जीरो से 40 डिग्री और आपको समय बताना है तो वही फिर से एक डिगरी देसांतर रेखा को पार करने में चार मिनिट का समय तो आसी को पार करने में 320 मिनट का यानि दोनों देसांतर पर 320 मिनट का अंतर है अब इस 320 मिनिट को आप घंटा मिनिट में परिवर्तित कर लेंगे तो क्या हो जाएगा इसमें 60 का भाग देनेगे 60 पंचे 320 बचा यानि 5 घंटा 5 घंटा 20 मिनिट का फरका है दोनों के समय में 5 घंटा 20 मिनिट का 40 डिगरी इस्ट और 40 डिगरी वेस्ट में 5 घंटा 20 मिनिट का फरका है अब आपको कोश्चन देखिएगा सुबह के 9 बजे हैं इस्ट पर 40 डिगरी इस्ट पर सुबह के 9 बजे हैं 40 डिगरी वेस्ट पर चुकि वेस्ट भाए तो समय पीछे होगा तो योदे वहाँ बात में होगा तो हमें क्या करना होगा 4 घंटा 5 घंटा 20 मिनिट को पीछे करना होगा यानि 9 बजे हैं तो 5 घंटा माइनस कर देंगे तो किना हो जाएगा सुबह के 4 बजेंगे और 20 मिनिट और 4 बजे में 20 मिनिट और निकाल देंगे तो कितना हो जाएगा तीन बज़ कर चालीस मिनट इस तरीके से आप कहीं क्या भी दोनों देशांतरों के बीच का अंतर निकाल लेंगे और चार का गुणा करके फिर उनको घंटा मिनट में परिवर्टित करके इस्ट में है तो जोड़ना होगा वेस्ट में होगा तो पीछे करना होगा इस तरीके से आप समय को घ्यांद कर सकते हैं अब यहां से जो कोश्चन पूछा जाता है वो ध्यांदी देगा या तो दो अस जीरो डिग्री देशांतर रेखा को या इस पर आईएगा जीरो डिग्री देशांतर रेखा को यह जिन जिन देशों से होकर गुजर रही होती है उनके सारे देशों के नाम जीरू डीग्री देशा नतर रहता किन देश्दों से होकर गुजरती है। भारत का मानक समय यिनुनी, भारत के किन किन राज्यों से होकर गुजर रही है। भारत का आउटलाइन मैं बना भी सकते हैं भारत का मानक समय अब इतना कम्प्लीट कर लेंगे तो आपका दिसांतर जो है वह चैप्टर कम्प्लीट हो लेंगे ओके थांक्यू